लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन के आइकॉन को ज़रूर दबा दें।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ख़ास रेसिपी लेके आया हूँ mushroom egg bhurji की। इसमें बहुत ही प्रोटीन होता है, बहुत ही न्यूट्रिशन होता है और ये सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है। बहुत ही आसान है इसे बनाना, तो चलिए शुरू करते हैं हम इसे बनाना। सबसे पहले कढ़ाई में मैंने दो चम्मच ऑयल ले लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा बटर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे एक चम्मच मैंने बटर ऐड कर दिया है। बटर डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैं इसमें दो मीडियम साइज़ की प्याज मैंने चॉप कर ली थी बिल्कुल, उसको मैंने ऐड कर लिया है। अब हम यहाँ पे प्याज को सौते करेंगे बटर के साथ। हमें इसको ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा इसका कलर ट्रांसपेरेंट होने तक इसे पकाना है। तो ये देखिए आप, इसका कलर हल्का सा चेंज हो गया है, ट्रांसपेरेंट हो गया है। अब हम इसमें हरी मिर्ची ऐड कर देंगे। तो ये बारीक कटी हुई हरी मिर्च है, इसे मैंने ऐड कर दिया है। अब हम इसे एक से डेढ़ मिनट इसे भी सौते करेंगे। तो ये देखिए हरी मिर्च भी हो गई है। अब हम इसमें ये ब्लांच किया हुआ मशरूम डालेंगे। मशरूम को गर्म पानी में उबाल लिया था बारीक काट के, और अब हम इसे ऐड कर देंगे। मशरूम को हमेशा ब्लांच करके डालें, इससे ये सॉफ्ट भी हो जाता है और इसमें एक जो हीक रहती है वो भी निकल जाती है। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो ये जाएगी इसमें कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा यहाँ पे किचन किंग जाएगा या मीट मसाला हो तो आप वो डाल सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे अमचूर डाल रहा हूँ मैं खटास के लिए, क्योंकि हम टमाटर यूज़ नहीं कर रहे हैं तो खटास के लिए हल्का सा अमचूर ऐड किया है मैंने। अब हम इसे सौते करेंगे कि मसाले को एक से डेढ़ मिनट पकाएंगे, जिससे कि मसाले अच्छे से पक जाएं। और गैस की फ्लेम को हम लो रखेंगे और यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे हम। तो यहाँ पे नमक ऐड कर दिया मैंने स्वाद अनुसार, इसे भी हम मिला लेंगे अच्छे से। इसे एक से डेढ़ मिनट हम और पका लेंगे। प्याज देखिए बिल्कुल अच्छे से पक गई है। अब ये पाँच अंडे मैंने फेंट के पहले से रख लिए थे, इसे मैं ऐड कर दे रहा हूँ। अब हम यहाँ पे इसे कंटिन्यूसली चलाएंगे, लगातार इसे चलाते जाना है हमें और गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है और इसे लगातार चलाते जाना है। ये कढ़ाई में हल्का हल्का चिपकेगा, लेकिन टेंशन की कोई बात नहीं है, वो अपने आप ड्राई होता जाएगा और हमें साइड से छुड़ाते जाना है। तो ऐसे इसके साइड से निकालते भी जाएं और लगातार इसे चलाते जाएं। हमें इसे चलाते जाना है, रुकना नहीं है, वरना ये नीचे जल सकता है। तो इसे लगातार चलाना है हमें और देखते जा रहे हैं कि अब ये धीरे धीरे ड्राई होने लगा है। ये देखिए दो से तीन मिनट बाद ये काफ़ी ड्राई हो गया है और ये अलग-अलग हो रहा है। तो ये ऐसे इसे लगातार चलाते जाएं। बहुत ही आसान है दोस्तों इसे बनाना और बहुत जल्दी बनती है, झटपट बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो एक बार इसे ज़रूर बना के ट्राई करें। और ये देखिए जो साइड में लग गया था मैं उसे निकाल रहा हूँ। और ये देखिए कितनी विखरमा हो गई है, ये पूरी अलग-अलग हो गई है भुर्जी हमारी। अब इसमें जाएगी थोड़ी सी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है।
ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और ये जाएगी इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया। हरी धनिया से इसे गार्निशिंग कर देंगे हम और इसे अच्छे से मिला देंगे। तो यहाँ पे हमारी egg bhurji, mushroom egg bhurji ready हो चुकी है। तो कैसी लगी आपको रेसिपी कमेंट्स करके बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और कमेंट्स करिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट रेसिपी में। जय हिंद।